हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज स्टार्ट करते हैं थर्ड सिद्धांत, जिसका नेम है स्किनर का क्रिया प्रसूत का सिद्धांत, जिसे हम आर एस थ्योरी भी कहते हैं। ठीक है, आर एस का मतलब हो गया, आर का मतलब रिस्पॉन्स और एस का मतलब हो गया स्टिमुलस। ठीक है, तो आर एस थ्योरी जो कि स्किनर ने दी थी, आज हम उससे पढ़ते हैं। तो ध्यान से पूरी वीडियो को देखते रहिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ शेयर करिए और इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ठीक है, चलिए हम बढ़ते हैं। इसमें क्या बोला गया है कि उत्तेजक अनुक्रिया का जो सिद्धांत में स्किनर का सिद्धांत बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। ये अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे, उन्हें इस सिद्धांत का जो प्रतिपादक था वो लगभग 1938 में हुआ था। स्किनर का ये सिद्धांत जो है वो पावलोव के शास्त्रीय और रूढ़िबद्ध अनुबंधन सिद्धांत से भिन्न है। ठीक है, वहाँ पे क्या था कि देखिए पावलोव के सिद्धांत में कुत्ता मेज से बंधा होता था और वो अक्रिय रहता था, मतलब कोई क्रिया तो नहीं कर रहा था, सिर्फ क्या होता उसकी मुँह से लार टपक रही थी, वो क्रिया मान रहे थे हम उससे। ठीक है, लेकिन स्किनर के सिद्धांत में परोक्ष क्रिया करते हैं, वे सक्रिय भी रहते हैं, इसलिए इस सिद्धांत को क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत कहा है। तो ये तो कॉमन सी बात हो गई, यहाँ पे कोई इतना सोचने की ज़रूरत नहीं, मतलब याद है कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत स्किनर ने दिया था। अब पढ़ते हैं कि इन्होंने किया बोला अपने सिद्धांत में। ठीक है, स्किनर के अनुसार पुनर्बलन, पुनर्बलन का मतलब होता है रेनफोर्समेंट, जिसे हम हिंदी में इंग्लिश में रेनफोर्समेंट कहते हैं। जैसे कोई अच्छा काम करता है तो हम उसे पुनर्बलन का मतलब शाबाशी देते हैं ना, कहते हैं कि वाह वाह आपने बहुत अच्छा काम किया, तो एक तरीके से उसे पुनर्बलन बोला जाता है। तो स्किनर के अनुसार पुनर्बलन करने का कार्य जो है वो उत्तेजक अनुक्रिया के पहले ही नहीं करना चाहिए। मतलब कोई भी जो भी हम अनुक्रिया कर रहे हैं उसके पहले हमें पुनर्बलन का कार्य नहीं करना चाहिए, बल्कि आपेक्षिक अनुक्रिया करने के बाद इसे करना चाहिए। वे पुनः कहते हैं कि आप पहले प्रयोजन को अनुक्रिया करने दें, प्रयोजक जो भी काम करने वाला है उसको पहले अनुक्रिया करने दें, और अगर आप उसकी अनुक्रिया से संतुष्ट हैं तो उसका पुनर्बलन करके उसे आगे बढ़ाइए, क्योंकि पुरस्कार पुनर्बलन के रूप में अनुक्रिया को दृढ़ करता है, मजबूत करता है और पुनः उसी क्रिया को करने के लिए क्या करता है, प्रेरित करता है। अंत में सीखने वाला वांछित व्यवहार को जल्दी जल्दी पुनरावृत्ति करके वैसा ही व्यवहार करने लगता है जैसा दूसरा उससे चाहता है। इस प्रकार आपेक्षिक अनुक्रिया तथा पुनर्बलन इस सिद्धांत के दो प्रमुख केंद्र बिंदु हैं। ठीक है, यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, एक तो अनुक्रिया की बात कर रहे हैं और एक पुनर्बलन की बात कर रहे हैं। तो हम ये कह रहे हैं कि जो भी हम व्यक्ति है, बालक है, कोई भी हो, उसको पहले अनुक्रिया करने दीजिए। ठीक है, अनुक्रिया से पहले पुनर्बलन आप मत दीजिए, अनुक्रिया होने के बाद उससे पुनर्बलन दीजिए, जैसे पुरस्कार दीजिए, शाबाशी दीजिए, ताकि वो क्या हो, प्रेरित हो सके ना, उसी काम को करने के लिए दोबारा से उसमें एक प्रेरणा जाग जाए और वो क्या करने कर पाए, उस काम को अच्छे से कर पाए। इसलिए हमें पुनर्बलन देना चाहिए।
और क्या करता है बालक जो होता है या फिर कोई व्यक्ति है वो अपने व्यवहार से क्या जल्दी जल्दी क्या करना सीखने लगता है, जैसा कि हम चाहते हैं, ठीक है। तो यही हमारा क्या हो गया, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। तो दो बातें इसमें इंपॉर्टेंट है, एक तो अनुक्रिया और दूसरा इसमें क्या बोला गया है, पुनर्बलन। उसके बाद क्या बोला है कि स्किनर ने अपने सिद्धांत में दो प्रकार के व्यवहारों की व्याख्या की है, एक तो हो गया अनुकूलित व्यवहार और एक हो गया प्रसूत व्यवहार, ठीक है। इसलिए इसका नाम क्या है, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। तो याद रखिए इन्होंने दो बार दो प्रकार के व्यवहार बताए थे इसमें, एक होता है अनुकूलित व्यवहार, चाहे इसे अनुक्रिया व्यवहार भी बोल दीजिए, दूसरा होता है इसका प्रसूत व्यवहार, ठीक है। तो हम पहले दोनों को पढ़ेंगे कि ये होते क्या हैं। तो फर्स्ट हमारा क्या है इसमें, अनुकूलित व्यवहार है। तो जो अनुकूलित व्यवहार है उसके बारे में क्या बोला गया था कि वॉटसन का विश्वास था कि बिना उद्दीपक उत्तेजना के कोई अनुक्रिया नहीं होती, लेकिन स्किनर इस बात से सहमत नहीं थे। उन मतलब पहले जो वॉटसन हमारे जो मनोवैज्ञानिक हैं वो ये बोल रहे थे कि बिना उद्दीपक के, मतलब उद्दीपक का होना ज़रूरी है उत्तेजना कराने के लिए। हम अभी तक यही तो पढ़ रहे थे कि उद्दीपक जब तक नहीं होगा तब तक हमारे अंदर उत्तेजना नहीं आएगी, लेकिन जो स्किनर है वो इस बात से सहमत नहीं हो रहे थे। उनके अनुसार क्या हो रहा था कि जो अनुक्रिया किसी उद्दीपक के कारण होती है, अनुक्रिया अनुक्रिया व्यवहार के, जो अनुक्रिया किसी उद्दीपक के कारण होती है उसे हम अनुकूलित व्यवहार या फिर अनुक्रिया व्यवहार कहते हैं। मतलब क्या हुआ कि उद्दीपक के कारण जो भी व्यवहार हो रहा है, ठीक है, जो भी व्यवहार हो रहा है इस उद्दीपक के कारण वो हमारा क्या हो जाएगा, अनुकूलित व्यवहार हो जाएगा। आपको बस इतना ध्यान रखना है कि अनुकूलित व्यवहार क्या होता है। हम अपनी मर्जी से नहीं कर रहे व्यवहार, ठीक है, वो किसी उद्दीपक के कारण हो रहा होगा व्यवहार, तो हम उसे क्या कह देंगे, अनुकूलित व्यवहार बोल देंगे। जैसे ही हमारा क्या हो गया, पिन का हाथ में चुभ जाना और हम एकदम से हाथ हटा लेते हैं, तो यहाँ पे हमारे क्या हुआ, हमने अपनी मर्जी से व्यवहार थोड़ी ना किया, उद्दीपक था जो पिन थी हाथ में चुभ गई, तो हमने एकदम से व्यवहार क्या किया कि हमने अपना हाथ हटा लिया। अगला एग्जाम्पल है तीव्र प्रकाश में पलकों का झपक जाना। कोई तीव्र प्रकाश हमारी आँखों पर पड़ेगा तो हमारी पलकें अपने आप ही तो झप जाती हैं। क्या हमारी मर्जी से ऐसा होता है कि हम जब चाहें उसे झपकाएं, जब नहीं चाहें खुला रखें? क्या आप खोल अपनी आँखों को खोल सकते हैं बहुत तेज़ रोशनी में? नहीं, तो ये हमारी इच्छा के अनुसार नहीं होता, ये उद्दीपक के कारण हमारा जो व्यवहार होने लगता है। इसी तरीके से खाना दिखाए जाने पर लार आ जाना, अगर आप बहुत, आपको बहुत तेज़ भूख लग रही है, आपके सामने कोई आके खाना रख दे तो आपके मुंह में ऑब्वियसली लार आ जाएगी। तो ये आपकी इच्छा पर निर्भर नहीं किया, ये उस उद्दीपक के कारण आप क्या कर रहे हो, व्यवहार कर रहे हो। दूसरा हमने पढ़ा था इसमें प्रसूत व्यवहार।
प्रसूत व्यवहार होता है कि जो किन्हीं, जो अनुक्रियाएँ स्वेच्छा से होती हैं, जो हम अपनी मर्जी से करते हैं, मतलब उसमें कोई उद्दीपक की हमें ज़रूरत नहीं होती, उसे हम क्या कहते हैं, प्रसूत व्यवहार कहते हैं। तो दोनों में अंतर है। अनुकूलित व्यवहार का मतलब जो उद्दीपक के कारण व्यवहार हो रहा है और प्रसूत व्यवहार का मतलब जो हम खुद अपनी इच्छा से कर रहे हैं। जैसे किसी व्यक्ति द्वारा हाथ पैर को यूँ ही इधर उधर हिलाना, अब हमारा मन कर रहा है हाथ हिलाने का तो हम हाथ हिलाएंगे, हमारा मन कर रहा है नहीं हिलाना तो नहीं हिलाएंगे, तो हमारी इच्छा पर ही तो है। इधर उधर चहलकदमी करना, घंटी बजने पर उसके प्रति प्रतिक्रिया करना या ना करना, कुछ पढ़ना या लिखना, अब आपका मन है तभी तो आप यहाँ पे पढ़ रहे हो, मेरी वीडियोस देख रहे हो, आपका मन नहीं है आप नहीं देखोगे, तो ये क्या है, ये हमारा अपनी इच्छा से क्या हो रहा है, हम अपनी इच्छा से व्यवहार कर रहे हैं, ठीक है। तो इसे हमने क्या कह दिया, इसे हमने बोला प्रसूत व्यवहार। आगे बढ़ते हैं, इन्होंने एक पुनर्बलन की बात भी करी थी ना कि पुनर्बलन, तो जानते हैं कि पुनर्बलन होता क्या है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, देखिए पुनर्बलन क्वेश्चन आता है तो आप इसे पढ़ लीजिए। पुनर्बलन इंग्लिश में कहते हैं इसे रेनफोर्समेंट। तो पुनर्बलन का तात्पर्य होता है कि किसी अनुक्रिया के बार बार दोहराने की संभावना को बढ़ाना। जो भी अनुक्रिया हो रही है उसकी हमें अगर पुनरावृत्ति करवानी है तो ऐसी संभावनाओं को बढ़ाना। जैसे अगर कोई बच्चा है, कोई अच्छा काम कर रहा है, आप उसे पुरस्कार दें या फिर उसकी तारीफ़ करें तो वो उस काम को दोबारा करने की कोशिश करेगा, वो प्रेरित होगा कि अरे मुझे तो ये काम दोबारा करना चाहिए क्योंकि मुझे इस काम को करने में पुरस्कार मिला है, ठीक है। जैसे आप क्लास में बच्चे अगर अच्छा प्रदर्शन करते हैं, किसी के अच्छे मार्क्स आते हैं तो फर्स्ट डिवीज़न आने पे हम उन्हें पुरस्कार देते हैं, तो इससे बच्चे जो होते हैं उन्हें पुनर्बलन मिलता है कि नहीं मुझे अगली क्लास में भी फर्स्ट ही आना है, ठीक है। तो किसी भी अनुक्रिया के बार बार दोहराने की संभावना को बढ़ाना ही पुनर्बलन कहलाता है। अब एक डेफिनेशन इसे याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इसमें बोला गया है कि पुनर्बलन अनुक्रिया का परिणाम है जिससे भविष्य में उस अनुक्रिया के होने की संभावना बढ़ती है। ये कहा था डब्ल्यू एफ हिल ने, ठीक है। आप बस इसी डेफिनेशन को याद रखिएगा। अब स्किनर ने पुनर्बलन को भी दो प्रकार का बताया था, तो दोनों प्रकार के पुनर्बलन को हमें पढ़ना है यहाँ पर, ठीक है। तो उन्होंने जो पहला पुनर्बलन बनाया था वो धनात्मक बताया था और दूसरा ऋणात्मक बताया था, ठीक है। तो धनात्मक होता है कि यह वे उत्तेजक हैं जो परिस्थिति के जुड़ने पर सक्रिय अनुक्रिया की संभावना को बढ़ा देती है। मतलब धनात्मक पुनर्बलन का मतलब ये हो गया सकारात्मक, कि हम परिस्थिति के साथ जुड़कर जो भी हम अनुक्रिया उसकी गति को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, ठीक है। हम उसकी गति को अगर बढ़ाएंगे तो वो हमारा क्या हो जाएगा, सकारात्मक कह लीजिए, चाहे इसे धनात्मक कह दीजिए, मतलब अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। जैसे भोजन, पानी, धन दौलत, मान सम्मान, प्रशंसा एवं सामाजिक मान्यता आदि की प्राप्ति। तो इन सब से क्या होता है, हमें एक पॉजिटिव एनर्जी आती है। आपको पुरस्कार देंगे तो आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी कि नहीं मुझे ये करना ही है, ठीक है। तो इस चीज़ में क्या हो गया, ये हमारा एक तरीके से धनात्मक पुनर्बलन का काम करेगा।
दूसरा इन्होंने बताया था ऋणात्मक पुनर्बलन। ऋणात्मक का मतलब इससे उल्टा हो जाएगा कि जो भी हमारी क्या करेंगे परिस्थिति अनुक्रिया की संभावना को जिसे हटा देने पर, डेफिनेशन पढ़ते हैं कि यह वह उत्तेजक है जो परिस्थिति से हटा देने पर सक्रिय अनुक्रिया की संभावना को घटा देते हैं। यहाँ पे बढ़, यहाँ पे बल नहीं है, यहाँ पे क्या करते हैं उसे घटा देते हैं। मतलब हमारी जो अनुक्रिया है, हमारी जो हमारी जो भी परिस्थिति होगी, अगर हम उसमें ऋणात्मक पुनर्बलन डाल देंगे ना, तो वहाँ पर हमारी अनुक्रिया की जो संभावना होगी होने की, वो भी कम हो जाएगी। बिल्कुल एक तरीके से नेगेटिविटी का काम करेगा, आप बस ये याद रखिए, ठीक है। ऋणात्मक पुनर्बलन जो काम करेगा वो नेगेटिविटी का काम करेगा, ठीक है, अच्छा काम नहीं करेगा। जैसे इन्होंने इसमें एग्जाम्पल में बोला है कि बिजली के आघात, डरावनी आवाज़, अपमान, डांट फटकार, दंड, तीव्र स्वर, चमकीली तेज रोशनी आदि से बचना। तो देखिए अगर हमें क्लास में डांट ही पड़ती रहेगी तो क्या हमारे हम जो भी हम काम कर रहे होंगे उसे हम तेज़ी से कर पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है। वो एक तरीके से हमें क्या कर देगा, गलत भावना पैदा कर देगा और हमारा जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो बढ़ने के बजाय और कम होता चला जाएगा। तो ये सारे के सारे जो है वो हमारी सीखने की गति को क्या करते हैं, कम करते हैं ऋणात्मक पुनर्बलन। और धनात्मक पुनर्बलन जो होते हैं वो हमारी सीखने की गति को बढ़ाते हैं, ठीक है। अब एक बात और ध्यान रख लीजिए, जो स्किनर था उन्होंने जो अपना जो सिद्धांत किया था उसका जो प्रयोग किया था ना वो एक चूहों पर किया था, ठीक है। देखिए सबके याद रखने हैं कि आपको किसके किसने किस पे प्रयोग किया था। इन्होंने एक चूहे पर प्रयोग किया था। अब चूहे पे क्या प्रयोग किया था मैं ये भी बता देती हूँ आपको। उन्होंने क्या था, एक विशेष प्रकार का बॉक्स बनाया था जिसे हम क्या कहते हैं, स्किनर बॉक्स कहते हैं। इस चीज़ को याद रखिएगा, एक उन्होंने बॉक्स बनाया था, विशेष प्रकार का ये बॉक्स था, इसे हम स्किनर बॉक्स कहते हैं। इस बॉक्स में एक छोटा सा मार्ग था जिसमें एक लीवर लगा था जिसका संबंध एक प्याली से था, ठीक है। लीवर को जैसे हमने इस यहाँ पे एक लीवर लगाए, इसका संबंध यहाँ पर एक जो प्याली लटकी पड़ी है उससे है। लीवर को दबाने से आवाज़ होती है और उस प्याली में क्या होता है, यहाँ पे जैसे एक प्याली होगी, इस प्याली में खाने का टुकड़ा ऊपर से क्या होता है, गिर जाता है। यहाँ पे हमारा एक चूहा बेचारा बैठा हुआ है भूखा, सबने भूखा ही रखा जानवरों को। तो यहाँ पे क्या होता है, चूहा जैसे ही इस लीवर को दबाएगा, यहाँ पे इस प्याली में ऊपर से खाने का टुकड़ा गिर जाएगा। अब जब चूहा जो है इस बॉक्स में अपना मार्ग छोड़ता है तो लीवर पर अपने से आगे बढ़ता है, तो उसका जो पैर है वो लीवर पर पड़ता है, आवाज़ होती है और खाना जो है वो गिर जाता है। तो उसके बाद वो क्या करता है, वो खाना जो होगा ना चूहे के लिए एक तरीके से पुनर्बलन का काम करेगा, क्योंकि उन्होंने ये चीज़ जो थी ना वो जगह जगह पे करी हुई थी। अब चूहा जो फिर आगे बढ़ा, उसे खाना मिला ना, उसे ये लगेगा कि नहीं उसके आगे भी खाना मिल सकता है, तो वो आगे गया और आगे गया और आगे जाने पर यहाँ पे फिर एक लीवर था, यहाँ पे पैर पड़ा, ऊपर से प्याली में फिर से खाना गिर गया।
फिर उसने जब खाना खाया तो उसे फिर से एक तरीके से अंदर से प्रेरणा मिली कि अरे मुझे तो फिर खाना मिल गया, इसका मतलब मैं आगे बढ़ता जाऊँगा तो मुझे खाना मिलता जाएगा। तो वो खाना जो है वो चूहे के लिए क्या काम करा, उसने पुनर्बलन का काम किया, ठीक है। तो उसने खाना, चूहे ने क्या करा, बहुत बारी क्रिया दोहराई, हर बार चूहे का पैर लीवर पर पड़ता था, उसे खाना मिलता जाता था। तो यही तो बात हमसे बोली गई है कि अगर हम क्या करेंगे, बच्चों को किसी को भी पुनर्बलन देते जाएँगे उसके काम करने के लिए, तो उसका जो अधिगम का सीखने का स्तर है या फिर उसके अंदर काम करने की जो पुनरावृत्ति है वो बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। एक चीज़ ज़रूर स्किनर ने अपने सिद्धांत में जो इसका शैक्षिक महत्व, उसमें उन्होंने एक बात ये बोली ये थी कि इस सिद्धांत के अनुसार हमें जो पाठ्य वस्तु है उसको क्या करना चाहिए, छोटे-छोटे उसमें बांट देना चाहिए। पाठ्य वस्तु को अगर आप छोटे-छोटे पदों में विभक्त कर दोगे तो अधिगम जो होगा वो जल्दी हो जाएगा। देखिए छोटी-छोटी चीज़ों को सीखना जल्दी आसान होता है। आप पूरा चैप्टर एक बार में समझा देंगे तो क्या होगा, कंफ्यूज हो जाएँगे। लेकिन चैप्टर का टॉपिक उठा के समझाइए, पहले एक टॉपिक को समझाइए अच्छे से, उस पर अगर हो सके तो चित्र भी दिखा सकते हैं, फिर वो समझ में आ जाए तब दूसरे पे जाइए। अगर ऐसे समझाएंगे तो जो अधिगम है वो बहुत जल्दी हो जाएगा और प्रभावकारी होगा, ठीक है। छात्रों के व्यवहार को वांछित रूप और दिशा प्रदान करने के लिए शिक्षकों की क्या करता है, ये चीज़ सहायता करता है। सॉरी, शिक्षकों की क्या होती है इसमें सहायता होती है।
हेलो एवरीवन, चलिए आज हम पढ़ते हैं बाल विकास।
सॉरी ये गड़बड़ हो गई है, ठीक है, सॉरी वो थोड़ी सी ना फ़ोन में प्रॉब्लम हो रही थी, इसकी वजह से वो बैक हो गया था, बट कोई बात नहीं, हम जो टॉपिक चल रहे थे उसी पे चलते हैं कि ना शिक्षकों को जो है वो सिखाने में बच्चों को सहायता प्रदान करता है। अब छात्र के अगर परिणाम आएंगे ना तो क्या करेंगे, उन्हें पुनर्बलन देंगे ताकि क्या हो, उनमें क्या हो, वो एकदम से ना सक्रिय हो जाएं और फिर से उस काम को करने में उनके अंदर क्या आ जाए, प्रेरणा आ जाए। कभी भी हमें उन्हें ऋणात्मक पुनर्बलन नहीं देना चाहिए ज़्यादा, जैसे हम एकदम से उनकी निंदा करनी शुरू कर देंगे तो उनका कॉन्फिडेंस और ज़्यादा गिर जाएगा। तो ये था हमारा क्रिया स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। I hope अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम लगा करे तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। देखिए बहुत लोग पूछ रहे हैं कि लाइव क्लासेस नहीं होती, देखिए अब भी लाइव क्लासेस नहीं होती, नहीं हो सकती क्योंकि लाइव क्लास होने के लिए थाउजेंड सब्सक्राइबर का होना ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर आप जल्दी से मेरी वीडियो को शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देखेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, तो I hope हम एक दिन ऐसा आएगा कि हम लाइव क्लास भी लेंगे। तब तक के लिए thank you.